Hello friends, I am Dr. Aditi, heading the Nutrition and Dietetics Department in Manipal Hospital, Ghaziabad. आज हम बात करेंगे खांसी की खास बात। खांसी क्यों? क्योंकि आजकल सबसे ज़्यादा जो लोगों को समस्याएं आ रही हैं वो खांसी की वजह से आ रही हैं। खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन ये बहुत सारी बीमारी होने के लिए एक इंडिकेशन है। अगर आपका वायरल या नॉर्मल फीवर या कोई भी थ्रोट इन्फेक्शन स्टार्ट होता है तो जनरली खांसी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो हमें ये खांसी होती क्यों है? इसका बहुत बड़ा और एक अच्छा एग्जाम्पल है कि जब आप मार्केट में जाते हैं या अपने फ्रेंड सर्कल के साथ होते हैं या अपने फैमिली ग्रुप में होते हैं तो आप लोग देखते हैं कि कोई एक पर्सन जो कि इन्फेक्टेड है, जिसको खांसी हो रही है, ज़ुकाम हो रहा है, अगर वो खांसता या छींकता है तो हम सभी लोग उससे इन्फेक्टेड नहीं होते। उसमें से एक या दो लोग इन्फेक्शन कैच कर जाते हैं और वो अगेन खांसना और छींकना शुरू कर देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा केवल इसलिए होता है क्योंकि उनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा नहीं होता है या फिर वीक होता है। तो हमें अगर खांसी से बचना है तो हमें अपने इम्यूनिटी सिस्टम पर काम करना ज़रूरी है। अब हम अपने इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए क्या कर सकते हैं? जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जितना ज़्यादा हम अपनी डाइट में विटामिन सी का अगर यूज़ करते हैं तो वो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। वो बहुत सारे फ्रूट्स, बहुत सारी वेजिटेबल, बहुत सारे नट्स, सीड्स, कर्ड, बहुत सारी चीज़ों में पाया जाता है। अगर आप उसे अपने रूटीन में इस्तेमाल करते हैं तो आप बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन सी इस्तेमाल करते हैं जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने में हेल्प करेगा। इसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट्स का इस्तेमाल आप बहुत सारे नट्स, बहुत सारे फ्रूट्स, एवोकाडो, बेरीज़ वगैरह से ले सकते हैं। और इसके अलावा आप जिंक का प्रयोग भी अगर अपनी डाइट में रूटीन में करते हैं तो भी आप बहुत अच्छे से अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। कर्ड एक प्रोबायोटिक है जो कि आप अपने रूटीन में अगर इस्तेमाल करते हैं तो भी आपकी इम्यूनिटी को वो एनहांस करता है, क्योंकि अगर आपकी गट हेल्दी है तो आधे से ज़्यादा परेशानियां आपको होंगी ही नहीं। आपकी बॉडी में जो न्यूट्रिएंट्स का डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, मेटाबॉलिज्म है वो बहुत स्पीडी होगा, अच्छा होगा। तो अगर आपकी बॉडी को अच्छी मात्रा में सही से न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे सो डेफिनेटली आपका इम्यूनिटी वर्क बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा एक बहुत ज़रूरी बातें, बात जो मुझे समझ में आती है वो है मिथ। अगर मैंने जनरली सुना है कि अगर आप बहुत ज़्यादा विटामिन सी, बहुत ज़्यादा खट्टे फल, सब्जियां अगर अपनी डाइट में इस्तेमाल करते हैं तो आपकी हड्डियां गलने लगती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, जो कि एक प्योर मिथ है।
क्योंकि विटामिन सी एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है, पानी में घुलनशील है, तो अगर हमारी बॉडी में हम एक्सेसिव ले भी लेते हैं तो वो हमारी बॉडी से यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो जाता है, अगर हमारी बॉडी में वो ज़्यादा मात्रा में चला जाता है। तो हमें ये प्योरली मिथ है कि वो हमारी हड्डियों को गलाएगा या परेशान करेगा या जोड़ों में दर्द करेगा। एक्सेस होगा तो बॉडी से बाहर निकल जाएगा। दही खांसी में नहीं खा सकते, दूध सफ़ेद होता है, नहीं पीना चाहिए, ये केवल मिथ है। दूध में ऐसी कोई परेशानी नहीं है जो कि हमारी खांसी को बढ़ाएगी। इनफैक्ट जैसे दूध है, सूप्स हैं या फिर कोई भी हॉट बेवरेजेस हैं, टी कॉफ़ी जिसमें कि आप अदरक डाल सकते हैं, आप दालचीनी डाल सकते हैं, आप लौंग डाल सकते हैं, इलायची का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ऐसी चीज़ों से आपके गले को एक स्मूथ स्मूथनेस मिलेगी और आपका आपको कोई नुकसान नहीं होगा, आपके गले में बहुत सूदिंग इफ़ेक्ट आएगा, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रही बात दही की, तो दही से पर्टिकुलरली कुछ लोग हो सकता है उसके बैक्टीरिया से किसी को एलर्जी हो, तो अगर दही ठंडा या खट्टा नहीं है, यानी कि फ्रिज का निकला हुआ नहीं है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर है और खट्टा नहीं है, और या फिर वो पर्टिकुलरली कोई व्यक्ति उसके प्रति एलर्जिक नहीं है, सो डेफिनेटली अगर आप कर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी इंटेस्टाइन के साथ साथ आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट अप करता है। सो, इसके साथ बस हम इतना ही कहना चाहेंगे कि अगर आप खांसी से बचे रहना चाहते हैं तो अगर आप इन खास बातों को अपने रूटीन में लाते हैं सो डेफिनेटली आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करके खांसी जैसी, बुखार जैसी या ज़ुकाम जैसी प्रॉब्लम से भी बच सकते हैं। Take care, be healthy, stay healthy.